हेलो बेटा, 8th science non-coaching class में हम रीड कर रहे हैं बेटा साइंस का फिफ्थ चैप्टर। ठीक है बेटा, तो कल आपने सिंपली कंबस्टन के बारे में पढ़ा, कंप्लीट कंबस्टन क्या होता है, इनकम्प्लीट कंबस्टन क्या होता है, और जब कंबस्टन होता है तो जो सपोर्टिंग मटेरियल होता है, जो सपोर्ट करता है कंबस्टन को करने के लिए, जैसे हमने चूल्हे में लकड़ी डाली तो वहाँ पे उसका जो सपोर्ट है वो कौन हो जाता है बेटा, ऑक्सीजन हो जाता है। तो ये सब हमने कल बेसिक चीज़ें पढ़ी। अपना नेक्स्ट टॉपिक क्या आता है बेटा, देखो इग्निशन टेम्परेचर। ठीक है, इग्निशन टेम्परेचर वो न्यूनतम तापमान, एक तरह से हम बोलेंगे मिनिमम टेम्परेचर जिस पे कोई जो मटेरियल है वो क्या होता है, हीट कैच कर लेता है, हीट हो जाता है वो। ठीक है, and the minimum temperature at which a substance catches fire and starts burning is known as its ignition, ignition temperature. न्यूनतम ता-, न्यूनतम तापमान जिस पे कोई सब्सटेंस फायर कैच कर लेता है और बर्न करना स्टार्ट कर देता है, उसे हम क्या बोलते हैं, इग्निशन टेम्परेचर बोलते हैं, और इसी को नीडलिंग टेम्परेचर भी बोला जाता है। ठीक है, हर एक जो सब्सटेंस होता है बेटा उसका एक डेफिनेट इग्निशन टेम्परेचर होता है, क्योंकि उसकी जो करैक्टरिस्टिक्स होती हैं वो अलग होती हैं, इसी वजह से क्या होता है उसका इग्निशन टेम्परेचर होता है वो फिक्स होता है। ठीक है, कोई भी सब्सटेंस है वो इस टेम्परेचर से बिलो क्या नहीं करेगा, कैच नहीं करेगा फायर को, यानी कि उसमें आँच नहीं लगेगी। ठीक है बेटा, नेक्स्ट देखो आगे, यही रीज़न होता है कि जब आप क्या करते हो, जो मैच स्टिक होते हैं उसको लाइट करते हो तो ये क्या निकलता है, उसमें से एक स्पार्क निकलता है, या फिर गैस लाइटर भी यूज़ करते हो तो उसमें से भी एक स्पार्क निकलता है। ठीक है, यही क्या होता है, जो रिक्वायरमेंट है जो क्या करता है, इग्नाइट करता है। और जो कुकिंग गैस है जो बर्नर से आती है वो भी सेम इसी मेथड पे काम करता है। इसी तरह जो वुड है, चारकोल है, कोयला है, ये सब क्या करते हैं बेटा, जलना स्टार्ट कर देते हैं। जब ये क्या हो जाते हैं, बाहर से गर्म हो जाते हैं। ठीक है, जैसे लकड़ी थोड़ी सी बाहर से गर्म होती है तो वो जलना स्टार्ट करती है, तो उसको हम क्या बोलेंगे, उसका इग्निशन टेम्परेचर। ठीक है, जब आप एक मैचस्टिक को लाइट करते हो तो वहाँ पे क्या निकलता है, हीट निकलता है। जब क्या करते हैं, फ्रिक्शन, यानी कि आप उसको ऐसे घिसते हो तो उसमें से क्या निकलता है, हीट निकलता है, जो क्या करता है उस मटेरियल को इग्निशन टेम्परेचर अटेन करने में हेल्प करता है। ठीक है, जैसे ही क्या होता है बेटा, जो फ्यूल है वो जलना स्टार्ट कर देता है तो वहाँ से क्या निकलना स्टार्ट हो जाती है, हीट निकलना स्टार्ट हो जाती है। और ये जो इग्निशन टेम्परेचर है इससे अबोव है वो टेम्परेचर रहता है। ठीक है, इससे बिलो नहीं जाता, इससे ऊपर ही रहता है। ठीक है, तो उसके बाद देखते हैं कुछ एक कंडीशंस आती हैं जो क्या है, कंबस्टन के लिए नेसेसरी हैं। क्या है बेटा, कंबस्टाइल सब्सटेंस है, सब्सटेंस विच कैन बर्न, ऐसा सब्सटेंस होना जरूरी है जो क्या हो, इजीली बर्न कर जाए। सपोर्टर ऑफ कंबस्टन, कंबस्टन का सपोर्टर होना जरूरी है, जैसे ऑक्सीजन है। इग्निशन टेम्परेचर उसका होना है, यानी कि मिनिमम इतना टेम्परेचर है जिस पे वो बर्न करने लग जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आपका आता है टाइप्स ऑफ कंबस्टन। अब कंबस्टन के टाइप क्या क्या हैं, ठीक है, वो हम वन बाय वन पढ़ते चलेंगे। इनको फॉलोइंग ग्रुप्स में डिवाइड कर रखा है। तो सबसे पहले आपका आता है रैपिड कंबस्टन, यानी कि एक इंस्टेंट टाइम पे विद इन मिनट्स या विद इन सेकेंड जो स्टार्ट हो जाए, ठीक है। ये कंबस्टन की ऐसी फॉर्म है जिसमें क्या होता है बेटा, बहुत सारी अमाउंट ऑफ हीट और लाइट जो होती है वो released in very short interval of time, छोटे से टाइम में बहुत सारी जो एनर्जी है वो बाहर निकलती है। Which opens result in a fire, और जिससे क्या रिजल्ट करती है, फायर मिलती है हमको। जैसे एलपीजी का कंबस्टन है उसमें हीट और लाइट इंस्टेंटली प्रोड्यूस हो जाती है। जैसे आपने बर्नर ऑन किया और आपने उसको लाइट दिया तो क्या होता है वहाँ से बिल्कुल इंस्टेंट टाइम पे ही जो हीट और एनर्जी वो निकलना स्टार्ट हो जाती है। तो ये किसका एग्जाम्पल हो गया बेटा आपका रैपिड कंबस्टन का। और देखो यहाँ पे फायर क्रैकर आप जो पटाखे जलाते हैं वो भी क्या है आपके इंस्टेंट कंबस्टन के एग्जाम्पल हैं, ठीक है बेटा। आगे देखते हैं, जब आप क्या करते हो इंस्टेंट कंबस्टन करते हो तो बहुत सारी गैस जो वॉल्यूम है गैस का वो बाहर निकलता है इस कंबस्टन में, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे हीट और लाइट होता है वो इमीडिएट निकलती है, तो जो हीट और लाइट होती है उसकी वॉल्यूम कम होता है as compare to the gas. उसके बाद देखते हैं बेटा जो इमीडिएट लिबरेशन होता है वॉल्यूम्स का, उसमें जो गैसेज होती हैं वो क्या करती है बेटा, बहुत सारा प्रेशर लेके निकलती है और इससे क्या होती है, बहुत ज़्यादा नॉइस है वो हमें सुनाई देती है। इसी मेथड में देखो हम क्या बोलते हैं, एक्सप्लोजन बोलते हैं। तो आपने पटाखे देखे हैं ना, तो एकदम से क्या होता है, जैसे ही उसमें वॉल्यूम बाहर निकलती है, गैस बाहर निकलती है, तो उससे बहुत सारी आवाज़ और क्या होता है उसमें एक्सप्लोजन होता है, ठीक है। उसके जो पार्टिकल्स होते हैं वो एक्सप्लोड हो जाते हैं, उसके चारों तरफ फैल जाते हैं, ठीक है। एक्सप्लोजन मेनली जो होता है वो immediately increase in volume and release the energy in very large amount and creating a very high temperature. Temperature वो बहुत ज़्यादा हो जाता है, एनर्जी बहुत ज़्यादा रिलीज होती है, वॉल्यूम है वो एकदम से इंक्रीज हो जाती है, ठीक है। नॉइस है वो हमको सुनाई देती है। जैसे जब हम क्रैकर्स जलाते हैं तो वो सिर्फ हीट लाइट ही नहीं देते बल्कि साउंड भी वहाँ से निकलती है। किस वजह से होता है बेटा, लार्ज वॉल्यूम्स की वजह से। और इसमें से कौन सी गैसेज निकलती हैं, पॉइजनस गैस निकलती हैं, जो क्या करती हैं, पॉल्यूशन काज करती है, एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन है उसको बढ़ाती हैं, ठीक है। नेक्स्ट आपका आता है स्लो कंबस्टन, धीरे धीरे जलना, ठीक है। ये ऐसा कंबस्टन है जिसमें बहुत धीरे धीरे टेम्परेचर है वो इंक्रीज होता है, लो टेम्परेचर पे रिएक्शंस होती हैं। इसका सबसे जो कॉमन एग्जांपल है वो है सेलुलर रेस्पिरेशन, यानी कि जो हमारे अंदर खाना पचता है, पौधे के अंदर जो खाना पचता है वो क्या है, सेलुलर रेस्पिरेशन, स्लो कंबस्टन है। कंप्लीट कंबस्टन, यानी कि बिल्कुल कंप्लीटली जो लास्ट प्रोडक्ट है वो हमको मिल जाए, यानी कि उसमें कुछ बचे ना, ठीक है। जैसे हाइड्रोकार्बन फ्यूल्स हैं, जब हम जलाते हैं उनको एयर और ऑक्सीजन की प्रेजेंस में तो क्या देते हैं वो कंप्लीट कंबस्टन देते हैं। जैसे इस सब्सटेंस में क्या होगा, जो अपना सब्सटेंस वो कम्प्लीटली बर्न हो जाएगा और क्या फॉर्म करेगा, हाईएस्ट ऑक्साइड फॉर्म कर लेगा। जैसे burning of carbon to carbon dioxide is complete combustion. हमने कार्बन को किसकी प्रेजेंस में बर्न किया बेटा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में, तो क्या बन जाएगा, कार्बन डाइऑक्साइड। जैसे मैं यहाँ पे सीधा से एग्जांपल लिख दूँ, यहाँ पे मैंने क्या ले लिया, कोयला, ठीक है, और मैं उसको बर्न करूँ तो आपको पता है एटमॉस्फेयर में ऑक्सीजन तो है ही, तो क्या बना देगा कार्बन डाइऑक्साइड। अगर कंप्लीट बर्न होता है तो कल हमने पढ़ लिया था, और अगर इनकम्प्लीट बर्न होगा तो क्या बना देगा बेटा वो कार्बन मोनो।
ऑक्साइड। ठीक है, देखो फिर से आ गया ये इनकम्प्लीट कंबस्टन, हमने पहले पढ़ लिया था कंप्लीट और इनकम्प्लीट कंबस्टन। इसमें जो फ्यूल्स होते हैं वो बेटा क्या करते हैं, उसको लिमिटेड अमाउंट की एयर और ऑक्सीजन मिलती है, इसलिए क्या होती है इसमें डिफरेंट डिफरेंट टाइप की गैस है वो बाहर निकलती हैं। जैसे जो कार्बन होता है उसको अगर हम इनकम्प्लीट बर्न करेंगे, उसको लिमिटेड क्वांटिटी मिलेगी ऑक्सीजन की, तो क्या होगा, इनकम्प्लीट बर्न होगा। तो यहाँ पे हम क्या लिख देंगे, कार्बन प्लस ऑक्सीजन, यहाँ पे जो सप्लाई है वो कम है, तो क्या बन जाएगा यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड। जैसे मैंने कल आपको एग्जाम्पल भी दिया था, अंगीठी जलाते हैं सर्दी में तो रूम के अंदर जलाते हैं, तो वहाँ पे ऑक्सीजन की क्वांटिटी क्या होती है, लिमिटेड होती है। तो वहाँ पे जब वो कोयला बर्न होता है तो क्या गैस, कौन सी गैस बन जाती है बेटा, कार्बन मोनोऑक्साइड, और दम घुटने लग जाता है, जिसकी वजह से क्या हो जाती है, मौत हो जाती है, डेथ हो जाती है। ठीक है बेटा, तो यहाँ पे हम कोयला प्लस ऑक्सीजन सफिशिएंट क्वांटिटी वहाँ पे हम डाल देंगे, तो इससे क्या हो जाएगा, कार्बन मोनोऑक्साइड। ठीक है, नेक्स्ट आ जाता है आपका इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेज, जो बिल्कुल क्या हो एट ए इंस्टेंट टाइम जलने लग जाए। ठीक है, जिनका बहुत ही लो इग्निशन टेम्परेचर होता है, उनके हल्के से टेम्परेचर पे बर्न करना स्टार्ट कर देते हैं, और अगर उनके फ्लेम के कॉन्टैक्ट में आए तो बहुत जल्दी फायर कैच कर लेते हैं। इनको हम क्या बोलते हैं, इनफ्लेमेबल सब्सटेंस, जैसे पेट्रोल, डीजल, ठीक है, एलपीजी, ये सब क्या है, इनफ्लेमेबल सब्सटेंसेज हैं। Fire, the three things that are needed for fire are, fire को जलने के लिए, आग को जलने के लिए तीन चीज़ें जो चाहिए, fuel, a substance that burn to produce energy, एक कोई सब्सटेंस होना जरूरी है जो क्या हो, बर्न करे और फिर क्या प्रोड्यूस करे, एनर्जी प्रोड्यूस करे। Oxygen from air which is supporter of combustion, अब एयर का होना जरूरी है, जब सपोर्टर ही नहीं होगा तो क्या नहीं होगा बेटा, फायर है वो नहीं जलेगी। ठीक है बेटा, आगे देखते हैं क्या है आपका next component, heat. Heat is needed to start a fire and keep it burning. अब जब हमने फायर कैच कर लिया तो किस चीज़ को क्या चाहिए, हीट चाहिए, ताकि वो कंटिन्यू क्या करता रहे बेटा, बर्निंग करता रहे। ठीक है, तो यहाँ तक का आपने आज रीड करना है। इससे आगे का हम करेंगे अपनी नेक्स्ट क्लास में। फायर एग्जिस्टर की बात करेंगे, यानी कि जब फायर लग जाए तो उसको कंट्रोल किस तरह से, क्या सोल्यूशन हम यूज करेंगे। ठीक है बेटा, तो यहाँ तक का आज रीड कर लेंगे।